हेलो दोस्तों वेलकम टू माय चैनल आज हम पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ का एनसीईआरटी का, हिंदी का सेकंड चैप्टर इसका नाम है फसलों के त्योहार। तो चलिए शुरू करते हैं। सारा दिन बोरसी के आगे बैठकर हाथ तापते हुए गुजर जाता है। कहाँ तो खिचड़ी के समय धूप में गर्माहट की शुरुआत होनी चाहिए और यहाँ हम सूरज के इंतज़ार में आस लगाए बैठे हुए हैं। पूरे दस दिन हो गए सूरज लापता है। आज सुबह तो रजाई से निकलने की हिम्मत नहीं हो रही थी। ठीक है, ये बताया है कि यहाँ पे जो लोग हैं वो पूरे दिन रजाई में ही बैठे रहे क्योंकि वहाँ बहुत ठंड हो रही है, सूरज नहीं निकला और धूप भी बिल्कुल नहीं निकली है। ठीक है, बाहर देखने से तो समय का अंदाज़ा, अंदाज बिल्कुल नहीं हो रहा, लेकिन घर में हो रही चहल पहल अब पता चल रही है। रह रहकर कानों में कभी चापाकल के चलने और पानी के गिरने की आवाज़ तो कभी किसी के हाँक लगाने की आवाज़ आ रही थी। जा भाग के देख, केरा के पत्ता आइल की ना। आज ई लोग के उठे के नईखे का, बोल बोल जल्दी तैयार हो खस। अब तो उठने में ही भलाई है। ये जो लोग बातें कर रहे हैं आपस में, उनको ऐसा लग रहा है कि अब तो उठना ही पड़ेगा क्योंकि बहुत देर हो गई है, पर सूरज नहीं निकला तो इन्हें समय का पता ही नहीं लग रहा। नहा धोकर हम सभी एक कमरे में इकट्ठा हुए। दादा और चाचा ने क्या सफ़ेद चकाचक माड़ लगी धोती और कुर्ता पहना हुआ है। खिचड़ी में ऐसन ठाठ हम पहले कब्बो ना देखनी, कब्बो ना देखनी, सारा देह कनकना देता। पापा ने कहा, शायद आज धोती में उन्हें ठंड कुछ ज़्यादा लग रही थी। ठंड किस लिए लग रही थी? ठंड इसलिए लग रही थी क्योंकि धोती तो नीचे से खुली होती है ना, तो उनको हवा लग रही होगी और उससे उन्हें ठंड लग रही होगी। ठीक है, सामने मचिया पर खादी की सफ़ेद साड़ी पहने हुए दादी बैठी थी। आज दादी ने अपने बाल धोए हैं। झक सफ़ेद सेमल की रुई जैसे हल्के फुल्के बाल, गौर से देखने पर भी एक काला बाल नजर नहीं आता। बिल्कुल धुली धुली सी लग रही हैं दादी। उनके सामने केले के कुछ पत्ते कतार में रखे हैं, जिस पर तिल, मिठा गुड़, चावल आदि के छोटे छोटे ढेर पड़े हुए हैं। हमें बारी बारी से उन सभी चीज़ों को छूने और प्रणाम करने के लिए कहा गया। जब सबने ऐसा कर लिया तो उन सभी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा करके दान दान दे दिया गया। आज तो अप्पी दीदिया बुरी फंसी। उन्हें न तो चूड़ा दही ही पसंद है और न ही खिचड़ी, पर आज तो फरमाइशी नाश्ता नहीं चलेगा, उन्हें दोनों ही चीज़ें खानी पड़ेंगी। आज खिचड़ी जो है, खिचड़ी खाने के बाद सभी इन्हें गया से आए तिल गुड़ और चीनी के तिलकुट को बड़े चाव से खाया। खाते खाते मैं सोच रही थी कि कितनी अलग है यह खिचड़ी जो कभी मन मन मना, जो हम कभी अभी मन मना रहे हैं। स्कूल में हम जो खिचड़ी मनाते थे उसकी अलग ही मस्ती हुआ करती थी। छुट्टी का दिन, नाव में बैठकर गंगा नदी की सैर और फिर टापू पर और फिर टापू पर बालू में दौड़ते हुए पतंग उड़ाना या उड़ाने की कोशिश करना, कितना मज़ा आता था। इधर हम पतंग उड़ाते थे और वहीं थोड़ी दूर पर गुरुजी, विमला दिद्दा, आनंद जी, झिलमिट भैया और मिलकर ईंट से बने चूल्हे पर बड़े बड़े कड़ाहों में खिचड़ी बनाते थे। हम भी बीच बीच में अपनी पतंगों को सुस्ताने का मौका देते हुए मटर और प्याज छीलने बैठ जाते। वैसी खिचड़ी फिर दोबारा खाने को नहीं मिली। बाकी ढंग कैसा भी हो, पर ये पर पर है ये खुशियों का त्योहार। जनवरी माह के मध्य में भारत के लगभग सभी प्रांतों में फसलों से जुड़ा कोई ना कोई त्योहार मनाया जाता है। आप सभी इस बात को जानते होंगे, जनवरी में फसलों के त्योहार मनाए जाते हैं। हर जगह पर अलग अलग नामों से उनको मनाया जाता है, ठीक है। कोई फसलों के त्योहार, कोई फसलों के तैयार हो जाने पर खुशी बांटता है तो कोई तो कुछ लोग इस उम्मीद में खुश होते हैं कि अब पाला कम होगा। सूरज की गर्मी बढ़ने से खेतों में खड़ी फसल तेजी से बढ़ेगी। सभी प्रांतों और इलाकों का अपना रंग और अपना ढंग नजर आता है। इस दिन सब लोग अच्छी पैदावार की उम्मीद और फसलों के घर घर में आने की खुशी का इंतज़ार, खुशी का इजहार करते हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश में मकर संक्रांति या तिल संक्रांति, असम में बिहू, केरल में ओणम, तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, गुजरात में पतंग का पर्व सभी खेतों और फसलों से जुड़े त्योहार हैं। इन्हें जनवरी के मध्य अप्रैल तक लग अलग अलग समय मनाया जाता है। झारखंड में सरहुल बड़े जोशो खरोश से मनाया जाता है। चार दिनों तक इसका जश्न चलता रहता है। अलग अलग जनजातियाँ इसे अलग अलग समय में मनाती हैं। सं संथाल लोग फरव फरवरी मार्च में तो औराम लोग इसे मार्च अप्रैल में मनाते हैं। आदिवासी आदिवासी आमतौर पर प्रकृति की पूजा करते हैं। सरहुल के दिन विशेष रूप से साल के पेड़ की पूजा की जाती है। यही समय है जब साल के पेड़ों में फूल आने लगते हैं और मौसम बहुत ही खुशनुमा हो जाता है। स्त्री पुरुष दोनों ही ढोल मंजीरे।
ढोल मंजीरे लेकर रात भर नाचते हैं। चारों ओर फैली हुई छोटी छोटी घाटियाँ, लंबे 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 साल के वृक्षों का जंगल और बड़ी आस पास बसे छोटे छोटे गाँव। लिपे पुते करीने से बुहारे और सजाए गए अपने घरों के सामने लोग एक पंक्ति में कमर के बाहें डालकर कमर में बाहें डालकर नृत्य करते हैं। आप देख रहे हैं ना इस पिक्चर में जिस तरीके से दिखाया हुआ है, बिल्कुल उसी तरीके से। अगले।